Hello students, welcome back to teaching booth. तो बेटा आज की क्लास में हम कवर करने वाले हैं अपनी Exercise 3.1, ठीक। तो लास्ट क्लास में हमने क्या कवर किया था, हमने पॉजिटिव और नेगेटिव एंगल समझे थे क्या होते हैं, ठीक। और फिर हमने समझा था कि भाई डिग्री मेजर क्या होता है और रेडियन मेजर क्या होता है, ठीक है ना। एक एंगल को मेजर करने की ये दो यूनिट्स होती हैं, ठीक। और डिग्री मेजर से फिर रेडियन मेजर का कन्वर्जन हम कैसे करते हैं और रेडियन मेजर से डिग्री मेजर का कन्वर्जन हम कैसे करते हैं, ये लास्ट क्लास में हमने अपने कंसेप्ट कवर किए थे, ठीक। तो इस क्लास में बेसिकली Exercise 3.1 में उसी की हम प्रैक्टिस करेंगे। तो बेटा पहला क्वेश्चन देखते हैं हम Exercise 3.1 का। पहला क्वेश्चन क्या है, ये कह रहा है भाई find the radian measures corresponding to the following degree measures, ठीक। तो बेटा आपको क्या दे रखी है, ये डिग्री यहाँ पे दी हुई है, आपको इसको रेडियन मेजर में कन्वर्ट करना है, ठीक। तो हम प्रैक्टिस करेंगे इन क्वेश्चंस की और साथ साथ लास्ट क्लास भी अपनी यहाँ पे रिवाइज करेंगे, ठीक। तो बेटा पहला क्वेश्चन हम अपना उठा लेते हैं कि पहले क्वेश्चन में क्या दे रखा है, हमें दे रखा है 25 डिग्री। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको क्या रिलेशन समझाया था डिग्री और रेडियन का। सबसे पहले आप लिखोगे वी नो दैट 180 डिग्री क्या बेटा is equal to pi radian, यही समझा था। हाँ जी सर, यही हमने ये एक रिलेशन समझा था, ठीक। तो यहाँ से बोल सकता हूँ कि 1 degree is equal to pi by 180 radian, हाँ जी। और मुझे निकालना क्या बेटा, 25 डिग्री निकालना है, ठीक है। बोथ साइड क्या करो, 25 से मल्टीप्लाई कर दो, 25 डिग्री 25 पाई बाय 180 रेडियन, ठीक है। हाँ जी, क्या आ गया बेटा, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, पाँच तीन पंद्रह और पाँच एक तीस, ठीक, five five by thirty six radian. ये क्या हो गया हमारा बेटा, सॉल्यूशन आ गया। तो लास्ट क्लास में हमने अपने ये वाला इम्पोर्टेंट एक रिलेशन समझा था, ठीक है। हाँ जी सर, तो पहला कंसेप्ट तो बेटा हमने यहाँ पे ये रिवाइज कर दिया। एक चीज़ और मैंने आपको क्या समझाई थी, एक बताया था कि आपको भाई अगर जो एक डिग्री में, एक डिग्री में हमारे कितने मिनट्स होते हैं, क्या समझाया था कि भाई 60 मिनट होते हैं, ठीक है। ये रिलेशन हमने पढ़ा था। और एक रिलेशन फिर हमने ये पढ़ा था कि भाई वन मिनट में फर्दर क्या होते हैं, 60 सेकंड्स हमारे होते हैं, ठीक। ये भी हमने अपना कंसेप्ट पढ़ा था। अब सेकंड वाले क्वेश्चन में बेसिकली क्या दिया हुआ हमें, हमें क्या दे रखा है, 47 डिग्री और 30 मिनट। ये क्या बताया था बेटा, अगर इस तरीके से लिखा हुआ है, अगर इस तरीके से ऊपर ये डैश लगाया हुआ है, इसका मतलब क्या होता है, मिनट होता है, ठीक। अगर ये डबल इस तरीके से लगाया होगा तो मतलब क्या हुआ, ये सेकंड है, ठीक। तो ये लास्ट क्लास की ही सारी हमारी बातें हैं। चलो अब सेकंड पार्ट करते हैं फटाफट इसका। इसमें करना है तो बेटा इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, ये नेगेटिव में दिया गया है, ठीक है ना। इसको पहले आपको पॉजिटिव मान लेना है, पूरा सॉल्यूशन कर लेना है, जो फाइनल रिजल्ट आपका आएगा उसमें बस आपको आगे नेगेटिव का साइन लगा देना है, ठीक। सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है बेटा, छोटा सा इसका लॉजिक मैं आपको बताया था। जैसे मान लो कि पहली बात ये होगा कि आप नेगेटिव में भी उसको सोल्व कर सकते हो, बट पॉजिटिव में लेके क्या होता है, हमारी कैलकुलेशन भी ईजी हो जाती है, बट गलती भी नहीं होती, ठीक। तो इसलिए हम उसको इस तरीके से कर सकते हैं। आप चाहो तो नेगेटिव में भी ये सोल्व कर सकते हो। अब आप बात समझो, मैंने आपको लास्ट क्लास में क्या समझाया था, अगर हम एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं तो बेटा हमारे पॉजिटिव एंगल बनते हैं, जैसे कि यहाँ बन गया मान लो 45 डिग्री का, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बेटा क्लॉकवाइज चलूँगा इस तरीके से, तो मेरा क्या होगा, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का यहाँ पे एक एंगल बनेगा, ठीक। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं अब इस चीज़ को समझने की कोशिश करो कि यहाँ बेटा जो गैप आ रहा है, ये ये जो एंगल यहाँ पे बन रहा है, ठीक है ना, सेम ही यहाँ पे भी बन रहा है 45 डिग्री का, बस फर्क कितना है, ये पॉजिटिव है और ये क्या बेटा नेगेटिव है। अगर इन दोनों को अगर मैं कन्वर्ट करूंगा, ठीक है, इन दोनों को मैं कन्वर्ट करूंगा, रेडियन मेजर में निकालूंगा, तो बेटा रिजल्ट दोनों क्या आएगा, सेम ही तो आएगा, डिफरेंस किसका होगा, सिर्फ फर्क होगा भाई नेगेटिव और पॉजिटिव का ही, रिजल्ट तो दोनों का सेम ही आएगा। हाँ सर, दोनों का रिजल्ट सेम ही आएगा, ठीक। तो यहाँ पे हम इस नेगेटिव को पॉजिटिव लेके कर सकते हैं, हाँ सर बिल्कुल। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, taking minus forty seven degree thirty minute as forty seven degree thirty minute, ठीक। अब मैंने आपको एक चीज और समझाई थी कि अगर आपको डिग्री से रेडियन में जाना है और इस तरीके से आपको 47 डिग्री 30 मिनट दे रखा है, तो पहले आपको क्या करना है, अपने क्वेश्चन को पूरा डिग्री में कन्वर्ट करना है, उसके बाद उसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे, ठीक। इसको बेटा डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, अभी आपको मैंने क्या समझाया कि वन डिग्री में 60 मिनट होते हैं, ठीक है। तो बेटा वन मिनट में कितने हुए, वन बाय सिक्सटी डिग्री, ठीक है। ये छोटा सा रिलेशन है, हाँ जी सर। तो बेटा यहाँ पे मैं यहाँ पे 30 मिनट दे रखा है इसको, अगर मुझे इसको डिग्री में कन्वर्ट करना हो तो मैं इसको ये लिख सकता हूँ, हाँ सर इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो बेटा क्या रिजल्ट आया मेरे पास, 47 डिग्री, ठीक है। इसको अगर मैं करूँ तो कितना आएगा, 95 बाय टू डिग्री। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं सर। अब क्या आ गया, इसको क्या करेंगे, अब हम अपने रेडियन मेजर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक। तो रेडियन मेजर में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे लिख सकता हूँ वी नो दैट, वहां से बेटा हमें क्या रिजल्ट मिला अभी कि वन डिग्री क्या होता है, one degree is equal to pi by one eighty radian, हाँ जी सर। अब बेटा करना क्या है, बोथ साइड 95 बाय टू से मल्टीप्लाई कर दो, 95 बाय टू, ठीक है, 95 by two pi by one eighty radian. इसको बेटा सोल्व कर लो, पाँच एकम पाँच, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, और पाँच एक तीस आ गया यहाँ पे। तो रिजल्ट क्या आ गया मेरे पास बेटा, नाइनटीन पाई रेडियन, और यहाँ पे आ गया बेटा बहत्तर, ठीक। अब इतना करके मत छोड़ देना, लास्ट में जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है इसका क्या करना है बेटा, नेगेटिव का साइन लगाना है, क्योंकि हमने इसको पॉजिटिव मान के पूरा सोल्व किया था, ठीक है। तो फाइनल आंसर बेटा आपका क्या होगा, फाइनल आपका आंसर ये हुआ कि minus nineteen pi radian divided by seventy two, ठीक है। बट इसको नोट करो, उसके बाद हम थर्ड और फोर्थ पार्ट भी करते हैं। चलो बेटा आप थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड और फोर्थ पार्ट तो आपका होमवर्क होना चाहिए, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक। एक बार देख लेते हैं क्या दे रखा है बेटा। 240 डिग्री को रेडियन मेजर में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले क्या लिखोगे कि वी नो दैट, क्या रिलेशन पता है आपको, one degree is equal to pi by one eighty radian, ठीक है। बोथ साइड क्या करो, टू फिफ्टी टू फोर्टी डिग्री से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ गया बेटा, two forty pi by one eighty radian आ गया, ठीक है बेटा। तो क्या आ गया आपके पास यहाँ पे सिक्स फोर ज़ा और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ठीक है, four pi by three radian आपके पास बेटा रिजल्ट यहाँ पे आ गया। अब हम बात करते हैं यहाँ पे फोर्थ पार्ट की। तो बेटा फोर्थ पार्ट भी क्या है, सेम ही इस तरीके से आपको कन्वर्ट कर देना, ये आपका क्या है होमवर्क रहेगा, ठीक है। अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट पार्ट, ठीक। इसमें क्या रहा है, find the degree measures corresponding to the following radian measure. अब आपको यहाँ पे रेडियन दिया गया है, आपको डिग्री में इसको कन्वर्ट करना है, ठीक। ये भी हम साथ साथ क्वेश्चन करेंगे और अपने प्रीवियस कंसेप्ट भी यहाँ पे रिवाइज करेंगे। तो क्या सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है कि वी नो दैट, यहाँ पे क्या लिख सकते हो आप कि पाई रेडियन जो है क्या बेटा 180 डिग्री के बराबर है। हाँ सर ये तो हमें पता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि वन जो रेडियन हुआ आपका 180 डिवाइडेड बाय पाई, ये मैं लिख सकता हूँ। हाँ सर बिल्कुल, हम इसको इस तरीके से यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, 11 बाय सिक्सटीन दे रखा है आपको, बोथ साइड इससे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। 11 बाय सिक्सटीन रेडियन आ गया, हाँ भाई। इक्वल टू में क्या बेटा डिग्री है, तो अपने आप ही डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा अभी, ठीक। 180 डिग्री डिवाइडेड बाय पाई। अब आपको मैंने लास्ट क्लास में भी समझाया था कि जब भी हमें डिग्री में कन्वर्ट करना है तो हमें कैलकुलेशन क्या करनी है, एंड तक उसकी कैलकुलेशन करनी है। पहले उसको डिग्री में निकालना है, फिर उसको मिनट में निकालना है, फिर उसको क्या करना है सेकंड में निकालना है, ठीक है। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा, पाई की वैल्यू हमेशा क्या करनी पड़ेगी हमें यहाँ पे पुट करनी पड़ेगी। बट रेडियन मेजर में क्या होता है कि आप पाई की वैल्यू वहाँ पे रख सकते हो, ठीक है, वहाँ पे सोल्व करके हमें नहीं दिखाना होता, बट यहाँ पे हमें एंड तक कैलकुलेशन करके दिखाना है। तो बेटा क्या है 180, अब यहाँ पे 22, ठीक। अब बेटा इसको पूरा का पूरा क्या करेंगे हम, इसको यहाँ पे सोल्व कर लो पहले आप इसको, कितना आ गया दो अट्ठे सोलह, और यहाँ पे बेटा 90 आ गया और 11, और यहाँ पे आ गया 45, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा क्या रिजल्ट बच्चे क्या आएगा हमारे पास, अगर आप 45 को 77 से मल्टीप्लाई करते हो, पाँच सत्ते पैंतीस, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन इकतीस, फाइव थ्री क्या आ गया छः, अच्छा क्या आ गया बेटा थ्री फोर सिक्स फाइव आपके पास आ गया डिवाइडेड बाय एटी एट। हाँ जी सर। अब आपको क्या करना है, अगर आपने सॉल्यूशन अपना इतना ही छोड़ दिया, अगर आपने इस तरीके से इसको डिग्री लिख के छोड़ दिया बेटा आपके मार्क्स यहाँ पे कट जाएंगे, ठीक। तो क्या करना है, आपको आगे तक पूरी कैलकुलेशन सोल्व करके दिखानी है। अब कैसे दिखाओगे, तो क्या करना है, आपको एक वर्किंग नोट बनाना है, ठीक है। वर्किंग नोट बनाना है, एग्जाम में वर्किंग नोट इस तरीके से दिखाना भी है आपको, ठीक। तो वर्किंग नोट में करना क्या है, अब आपको क्या दे रखा है, आप एक इसको डिवाइड करो थ्री फोर सिक्स फाइव को बेटा किससे, एट्टी एट से, ठीक है। तो ये किस पे जाएगा, अगर मैं इसको देखूं तो किस पे जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। क्या तीन अट्ठे चौबीस, यहाँ पे क्या हो गया बेटा पच्चीस छब्बीस, टू सिक्स फोर, उसमें चार से करूँ तो चार अट्ठे बत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस, ठीक है। तो किससे जाएगा ये हमारा, दो से जाएगा, ठीक, तीन से जाएगा सॉरी। तो कितना आ गया, टू और सिक्स फोर टू, ठीक है, आठ और छः चौदह, और क्या आ गया फाइव आ गया, ठीक। ये देखते हैं किससे जाएगा बेटा, ये इसके काफ़ी क्लोज है टेन के, तो हम नाइन से एक और करके देखें, नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू सेवन बेटा कितना हो गया यहाँ पे सेवेंटी नाइन हो गया, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, ये नाइन से जाएगा, क्या आ गया सेवन नाइन टू, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास तीन बचा, नौ और तीन बारह, ठीक। ये आपके पास रिजल्ट यहाँ पे आ गया। अब आगे फर्दर ये डिवाइड नहीं होगा, तो आपको करना है जो आपके पास ये रिजल्ट थर्टी नाइन आया, तो बेटा थर्टी नाइन आपके पास क्या आया, ये आपके पास आ गया थर्टी नाइन डिग्री। क्लियर इतना? हाँ सर क्लियर इतना। अब आप ये बताओ मुझे बेटा, आप मुझे ये बताओ थर्टी नाइन जो डिग्री है, आगे आपको दोबारा क्या करना है, थर्टी नाइन डिग्री है, ये आपके पास क्या आ गया thirty three divided by eighty eight degree आपके पास ये आ गया। हाँ सर मेरे पास यहाँ पे ये आ गया। अगर आप इसको, मैं यहाँ पे बोलूँ इसको मिनट में कन्वर्ट करो तो बेटा क्या करोगे, इसको 60 से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ सर ये मिनट में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक। तो अगर मैं इसको मिनट में यहाँ पे कन्वर्ट करूँ, अगर मैं यहाँ पे इसको मिनट में लिखूँ कि मेरे पास कितना आ गया, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एटी एट मल्टीप्लाई सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास, अगर मैं इसको करूँ यहाँ पे आ गया बेटा, यहाँ पे चार से कर लो, यहाँ पे चार दूनी आठ, चार दूनी आठ और चार, और यहाँ पे चार पंजे बीस, ठीक है। ये रिज़ल्ट मेरे पास आ गया। और यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करो फिफ्टीन को, थर्टी थ्री और फिफ्टीन कितना आ गया बेटा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह सोलह, ठीक है। और यहाँ पे आ गया आपके पास छः तीन नौ, और यहाँ पे फोर नाइन फाइव को आप बाईस से क्या करो, दोबारा से फोर नाइन फाइव को फोर नाइन फाइव को बाईस से दोबारा से डिवाइड करो, ठीक है। तो जो आपके पास यहाँ पे रिजल्ट आया है four nine five divided by nine, तो बेटा ये क्या है, ये है आपका मिनट, ठीक है। अब इसको भी मैं क्या कर रहा हूँ, सोल्व कर रहा हूँ, ठीक। यहाँ पे बेटा सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, किस पे जाएगा ये, दो पे जाएगा, क्या आ गया बेटा फोर्टी फोर आ गया, और यहाँ पे आ गया फाइव, ठीक है। अगेन अगर मैं इसको चार पे, दो पे ही जाएगा, ठीक है सर, दो पे ही जाएगा, तो कितना आ गया बेटा फोर्टी फोर, ये आपके पास बचा इलेवन, ठीक। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी टू मिनट आ गया मेरे पास, हाँ सर ट्वेंटी टू मिनट आ गया, ठीक। अब बताओ, अब मेरे पास रिजल्ट क्या आया, अब मेरे पास रिजल्ट यहाँ पे क्या आया, इलेवन बाय ट्वेंटी टू क्या बेटा ये मेरे पास, अगर मैं यहाँ पे देखूँ इलेवन बाय ट्वेंटी टू मेरे पास क्या है सर, ये मेरे पास मिनट आ रखे हैं, ठीक है। इसको फर्दर क्या करना है, सेकंड में आपको कन्वर्ट कर लेना है, उसके लिए करना करना पड़ेगा बेटा सिक्सटी से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया आपका, ये कट जाएगा, दो आ गया, और ये कट गया बेटा कितना आ गया, यहाँ पे आपके पास आ गया थर्टी सेकेंड्स आपका यहाँ पे आ गया, मिनट्स नहीं सॉरी, यहाँ पे अगर आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा, सेकंड यहाँ पे आपके पास आ जाएगा। तो थर्टी सेकंड क्या हुआ आपका यहाँ पे रिजल्ट आ गया, ठीक। तो बेटा इस तरीके से आपको पूरी कैलकुलेशन इसकी करनी है, ठीक है। इसको नोट करो, फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन भी हम देखते हैं, ठीक है बेटा। सेकंड पार्ट देखते हैं इसका, ठीक है जी। अब सेकंड पार्ट में क्या है बेटा, ये भी बहुत ईजी है, इसमें कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में भी। अब यहाँ पे माइनस फोर आपको रेडियन दे रखा है, ठीक है ना। तो क्या करना है, माइनस फोर को यहाँ पे आप एज ए फोर ले लो, बस ये इसलिए किया जा रहा है ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। नहीं सर आप एक काम करो, नेगेटिव में ही करवा के दिखाओ, ठीक है बेटा। लो आप एक काम करो, उसको नेगेटिव में ही कर लो पहले, ठीक है ना। आप एज इट इज इसको माइनस फोर रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करते हैं, ठीक, ठीक है जी। अब यहाँ पे लिखते हैं we know that, we know that क्या लिखोगे बेटा, क्या पता है हमें, पाई रेडियन क्या है, is equal to one eighty degree, ठीक है जी। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि वन रेडियन जो हुआ वन एट्टी डिवाइडेड बाय पाई लिख सकते हैं, बिल्कुल सर। अब करना क्या बेटा, माइनस फोर ही आप ले रहे हो, ठीक है भैया, माइनस फोर से हम सोल्व कर लेते हैं। माइनस फोर क्या करो, बोथ साइड इससे मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो गया बेटा, माइनस फोर रेडियन यही निकालना है हमें। माइनस फोर रेडियन में कितना डिग्री आएगा, ठीक है जी, minus four multiply one eighty. तो बेटा हम क्या कर रहे हैं, डिग्री में निकाल रहे हैं, तो पाई की वैल्यू करनी पड़ेगी, पुट करनी पड़ेगी, ठीक है जी, हमें क्योंकि एंड तक रिजल्ट चाहिए। ये हमारे पास आ गया, तो बेटा इसको सोल्व कर लेते हैं, कितना आ गया, चार नाइन छत्तीस, ठीक है, छत्तीस को बेटा सेवन से मल्टीप्लाई करो, सेवन से फोर्टी टू, तीन सत्ते इक्कीस और चार बटा पच्चीस हो गया। क्या आ गया यहाँ पे आपके पास, यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं माइनस क्या आ गया, two five two zero eleven, clear. तो करना क्या आपको यहाँ पे वर्किंग नोट बनाना है। हाँ सर, वो तो आपने पिछले क्वेश्चन में भी बताया था कि वर्किंग नोट यहाँ पे ज़रूर बनाना है, ठीक। तो क्या करना पड़ेगा आपको बेटा, यहाँ पे इसको टू फाइव टू ज़ीरो को, ठीक है भैया, इसको डिवाइड करते हैं, किससे जाएगा बेटा? सर ये यहाँ पे दो से जाएगा और यहाँ पे आ गया बत्तीस, अभी भी क्या होगा बेटा, दो से जाएगा बाईस, ठीक, हंड्रेड आ गया। अब ये जाएगा बेटा नाइन से, हाँ जी सर नाइन से। अब मेरे पास क्या बचा, वन बचा, ठीक। तो यहाँ पे बेटा मैं क्या लिख सकता हूँ उसको, यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ कि मेरे पास क्या आ रहा है, मेरे पास आ गया minus two two nine degree, ठीक, ठीक है सर। अब इसके बाद क्या बचा मेरे पास, वन बाय इलेवन डिग्री है, हाँ जी सर वन बाय इलेवन डिग्री है। इसको बेटा अगर मुझे मिनट में कन्वर्ट करना हो सर, इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो बेटा इस चीज़ को ना आप एक काम एग्जाम में इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो कि आपने ये सोल्व कर लिया तो एग्जाम में आप इसको इस तरीके से दिखा सकते हो कि one by eleven multiply sixty minute, clear, ठीक है। एग्जाम में इस तरीके से आप यहाँ पे भी इसको दिखा सकते हो प्रेजेंटेशन के लिए। अब इसको भी बेटा सोल्व कर लो, क्या आ गया, सिक्सटी को ग्यारह से बेटा इससे करो, क्या आ गया, पाँच पे जाएगा, ठीक है बेटा पचपन, यहाँ पे आपके पास बचा फाइव, ठीक। तो अगेन आपके पास यहाँ पे क्या है, इसको आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको लिख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे रिजल्ट आया minus two two nine degree, यहाँ पे लिख सकते हैं हम कितना आ गया हमारे पास फाइव मिनट, ठीक है जी, यहाँ पे हमारे पास फाइव मिनट आ गया। इसके बाद अगेन आप इसको क्या कर सकते हो, अगेन आप इसको हम यहाँ पे इसको आप क्या लिख सकते हो, अब मेरे पास क्या रिजल्ट आ गया बेटा, फाइव डिवाइडेड बाय इलेवन। अब क्या करना पड़ेगा, इसको सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए करना पड़ेगा, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हाँ सर सिक्सटी से उसको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पे आप इसको इस तरीके से दिखा सकते हो, ठीक है ना, कि आपके पास जी ये सेकंड आ गया, ठीक, ये क्या आ गया, ये आपके पास सेकंड आ गया। इसको भी बेटा सोल्व कर लो, कितना आ गया, पाँच इकतीस, थ्री हंड्रेड हमारे पास यहाँ पे आ गया। इसको सोल्व कर लो तो बेटा किस पे जाएगा ये, दो से चला गया बाईस, यहाँ पे एट ज़ीरो, यहाँ चला गया बेटा सेवन से, कितना आ गया यहाँ पे सेवेंटी सेवन, ठीक है। तो आपके पास थ्री बचा, ठीक। उसके बाद अगर आप ज़ीरो लिखोगे, उसके बाद क्या जाएगा बेटा ये, फिर दो से जाएगा, ठीक। तो इसको आप इतना ही यहाँ पे लिख सकते हो, माइनस टू टू नाइन डिग्री, ठीक है। और यहाँ पे लिखना हो उसके बाद फाइव सेकेंड, और इसको सोल्व करने से हमारे पास क्या है बेटा, ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू सेकेंड्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप एग्जाम में इसकी प्रेजेंटेशन भी दिखा सकते हो, बिल्कुल इजी है। इसको नोट करो, फिर अपना नेक्स्ट पार्ट हम देखते हैं, ठीक। कॉपी कर लिया बेटा, चलो अब अपना थर्ड और फोर्थ पार्ट देखते हैं। ये तो बेटा बिल्कुल ही ईजी है, इसमें तो कुछ है ही नहीं, ये तो आपको होमवर्क होना चाहिए था।
ठीक, थर्ड पार्ट इसका अगर हम देखें तो थर्ड पार्ट में क्या है, five pi by three radian को डिग्री में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले बेटा क्या लिखना है आपको भाई, वी नो दैट, ठीक है, pi radian is equal to 180 degree. हाँ जी सर, तो यहाँ पे बेटा वन रेडियन क्या हो गया, वन रेडियन हो गया 180 डिग्री। इसको इस तरीके से लिखते हैं हम पाई, ठीक है। तो क्या करना है आपको, five pi by three radian आपको दे रखा है, बोथ साइड इससे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक, five pi by three radian, ठीक, और यहाँ पे क्या आ गया बेटा, five pi by three multiply one eighty divided by, ठीक है बेटा, पाई से क्या हुआ, पाई से पाई कट गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ गया, तीन छः अट्ठारह, ठीक है, पाँच छः तीस, कितना आ गया बेटा, थ्री हंड्रेड डिग्री आपके पास यहाँ पे रिजल्ट आ गया। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक, ठीक है जी। अब बेटा फोर्थ पार्ट इसका क्या, फोर्थ पार्ट में भी कुछ नहीं है यहाँ पे, इसको कर लो फटाफट। यहाँ पे भी क्या करोगे, सीधा यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं अब pi radian is equal to one eighty degree, ठीक है, one radian is equal to one eighty divided by बेटा पाई, बोथ साइड सेवन पाई बाय सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, क्या आ गया, seven pi by six one eighty divided by pi, ठीक है बेटा, पाई से पाई कट गया, सिक्स थ्री ज़ा एट्टी, ठीक है ना, तीन सत्ते इक्कीस बेटा, दो सौ सत्तर डिग्री यहाँ पे आपका, सॉरी दो सौ दस डिग्री आ गया, ठीक है। तो ये नोट करो बेटा, उसके बाद हम अपना करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो बहुत सिंपल था, ठीक बेटा। आप करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इसमें दे रखा है भाई a wheel makes 360 revolutions in one minute, ठीक, through how many radians does it turn in one second, ठीक। ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एक साथ साथ इसको मैं लिखता भी हूँ, ठीक है ना। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में ये कह रहा है भाई कि एक मिनट में, वन मिनट में, अगर मैं यहाँ पे लिखूं बेटा, वन मिनट में एक व्हील जो है 360 चक्कर लगाती है, ठीक है ना, 360 रिवोल्यूशन, ठीक, 360 रिवोल्यूशंस यहाँ पे ये हमें क्या बेटा, ये हमें गिवन है, ठीक। अब मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि भाई ये क्या है, यहाँ पे लिख सकते हैं कि भाई ये हमें क्या है, गिवन है। यहाँ पे लिख सकता हूँ कि भाई वन सेकंड में, एक सेकंड में बेटा वो कितने रिवोल्यूशन लगाएगा ये बताओ। सर इसको 60 से डिवाइड कर दो, ठीक है बेटा, 60 से अगर मैं इसको डिवाइड कर दूँ तो मेरे पास क्या आ गया, सिक्स, ठीक है ना। तो सिक्स रिवोल्यूशंस आ गए। हाँ जी सर, सिक्स रिवोल्यूशंस मेरे पास यहाँ पे आ गए। तो ये क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन ही पूछ रहा है कि भाई एक सेकंड में, ठीक है, वो कितने रेडियन कवर करेगा। अब इस बात को समझो बड़े ध्यान से, मुझे बात बताओ, जब वो एक रिवोल्यूशन मतलब एक पूरा कंप्लीट जब वो सर्कल बना रहा है तो बताओ कितने डिग्री का बना? सर 360 डिग्री का बना, ठीक है ना। यहाँ से चला और पूरा एक कंप्लीट सर्कल उसने पूरा रिवोल्यूशन कंप्लीट किया तो क्या हुआ बेटा, 360 डिग्री हुआ। 360 डिग्री बोले तो बेटा 2 पाई रेडियन, ठीक है ना, ये बोल सकते हैं हाँ सर 2 पाई रेडियन। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि भाई जो वन रिवोल्यूशन है, जो मेरा वन, जो मेरा वन रिवोल्यूशन है, ठीक है, वो किसके इक्वल हुआ, 2 पाई रेडियन के इक्वल हुआ सर, 2 पाई रेडियन के यहाँ पे इक्वल हुआ, ठीक। तो एक सेकंड में, अब मैं यहाँ पे बोलूँ कि भाई वन सेकंड में, ठीक है, वो कितना एंगल बनाएगा, सिक्स को सिक्स, आ, कितने रेडियन बनाएगा, सिक्स मल्टीप्लाई टू पाई रेडियन, ठीक है ना। वो छह बार इस तरीके से राउंड लगाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, और एक बार जब पूरा रिवोल्यूशन लगेगा तो बेटा टू पाई रेडियन आ रहा है, ठीक है। छह बार रिवोल्यूशन, छह बार वो घूमेगा अगर चक्का, तो बेटा कितने रेडियन बन जाएंगे सर, इस केस में बारह रेडियन आ जाएंगे हमारे पास, ट्वेल्व पाई रेडियन आ गया, कितना आ गया बेटा, ट्वेल्व पाई रेडियन हमारे पास यहाँ पे इसका रिजल्ट। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, नोट करो इसे जल्दी। अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना हम, ठीक। ये वाला देखो फोर्थ भी बहुत ईजी है। ये कह रहा है भाई find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius 100 centimetre by an arc of length 22 centimetre. Sir समझ में बिल्कुल नहीं आया कि इसमें क्या पूछा, ठीक बेटा भी समझाता हूँ। इसमें हमारा एक प्रीवियस कंसेप्ट भी इन्वॉल्व है। इसमें बोल क्या रहा है, कह रहा है ये एक हमारा मान लो भाई इस प्रकार से एक सर्कल है, ठीक। सर्कल हमारे यहाँ पे अच्छा सा नहीं बना, दोबारा बनाते हैं इसको। ये क्या है हमारे पास बेटा, एक सर्कल हमें यहाँ पे मान लो गिवन है, ठीक। ये कह रहा है भाई इस सर्कल का जो रेडियस है वो क्या है, हंड्रेड सेंटीमीटर है, ठीक। ये मान लो मैंने मान लिया भाई ये रेडियस, ये क्या है, हंड्रेड सेंटीमीटर रेडियस है, ठीक। ये कह रहा है, ये कह रहा है कि भाई angle subtended at the centre of a circle, ठीक है। एक एंगल बन रहा है यहाँ से, एक मैं एंगल बना लेता हूँ, ये एंगल मान लो इस तरीके से यहाँ पे एक एंगल बन रहा है जो कि ये थीटा है, ठीक। तो कह रहा है भाई इस प्रकार से एंगल बन रहा है और जो हमारी ये आर्क आ रही है, ये जो आर्क है, ये क्या बेटा, ये जो आर्क आ रही है हमारी, ठीक है, इसको हम एल मानते हैं। ये एल क्या दे रखा है बेटा हमें, ये दे रखा है हमें 22, आर्क हमें यहाँ पे 22 गिवन है, ठीक। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे सबसे पहले सॉल्यूशन इसका, अभी इस चीज़ को समझो। और हमें करना क्या है, बेसिकली ये थीटा निकालना है, ठीक। और थीटा निकालना है किसमें बेटा, डिग्री में निकालना है, ठीक है जी। तो सबसे पहले यहाँ पे लिख दो कि हमें गिवन क्या है, हमें बेटा गिवन है यहाँ पे रेडियस दे रखा है हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। और हमें आर्क जो कि एल है वो है बेटा 22 सेंटीमीटर यहाँ पे गिवन है, ठीक। और यहाँ पे मैंने आपको एक रिलेशन बताया था कि थीटा निकालना हो, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको लॉजिक पूरा समझाया था कि थीटा निकालना हो तो मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख सकते हैं कि भाई theta is equal to L by R होता है। इसका प्रॉपर मैंने आपको डेरिवेशन, इसका लॉजिक पूरा समझाया हुआ है प्रीवियस क्लास में, ये मैंने आपको समझाया था, ठीक है जी। तो इससे जो हमारा रिजल्ट निकलता है, जो थीटा निकलता है वो किस में निकलता है, हमेशा रेडियन में निकलता है, ठीक। तो एल कितना है, एल है हमारा 22, ठीक है, और यहाँ पे 100 ये हमें दे रखा है, ठीक है। तो ये मेरा क्या निकल गया, अगर इसको मैं कर लूँ बेटा तो क्या आ गया, 11 बाय 15 मेरे पास यहाँ पे रिजल्ट आ गया, क्लियर, ठीक है सर। अब मुझे पहले आप एक चीज़ ये बताओ कि जो मेरा 11 बाई 50 निकला वो किस में निकला सर, वो तो रेडियन में निकला, ठीक है ना। ये फॉर्मूला क्या था, थीटा निकलता था, अगर ये मैं लगाता हूँ यहाँ पे तो वो रेडियन में निकलता है, लेकिन क्वेश्चन बेटा किस में पूछा गया, डिग्री में पूछा गया है। इसको कन्वर्ट करें, हाँ सर इसको कन्वर्ट करते हैं। अब कन्वर्ट करने के लिए दोबारा से आपको क्या लिखना है, दोबारा यहाँ पे आपको लिखना है वी नो दैट, बेटा क्या लिखोगे यहाँ पे, यहाँ पे लिख दो कि भाई जो वन रेडियन होता है, ठीक है, क्या होता है, 180 डिवाइडेड बाय पाई। मैं ये लिख सकता हूँ, हाँ सर ये हम यहाँ पे लिख सकते हैं। इसको बेटा सोल्व कर लो, यहाँ पे इसको मैं सोल्व कर लेता हूँ। तो रिजल्ट आपके पास क्या आया, 11 बाई 50, बोथ साइड 11 बाई 50 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक। और यहाँ पे क्या हो गया, 11 बाय 50 और 180 22 मल्टीप्लाई 7, ठीक है। पाई की वैल्यू हमें यहाँ पे पुट करनी पड़ेगी, ठीक। तो बेटा रिजल्ट यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे मेरे पास रिजल्ट आया 90, यहाँ पे 11, तो 11 से बेटा 11 कट गया, यहाँ पे क्या आ गया नाइन सेवन जो सिक्सटी थ्री, ठीक है, इससे ये कट जाएगा और 63 डिवाइडेड बाय 5, ये रिजल्ट मेरे पास यहाँ पे आया, ठीक। तो ये क्या आया मेरे पास, ये मेरे पास जो रिजल्ट आया वो किस में आया, ये पास डिग्री आ गया। लेकिन इसे क्या करना है, हमें आगे तक पूरा इसको सोल्व करना है, ठीक। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे, इसको हम अभी हमने समझा था, तो किस पे जाएगा ये, बारह पंजे साठ, ठीक है बेटा, बारह डिग्री। उसके बाद हमारे पास क्या बचा, थ्री डिवाइडेड बाय फाइव। अब देखो ना यहाँ पे इस तरीके से मैं आपको करके दिखाऊं सिक्सटी थ्री को, ठीक है, तो ये बारह पे चला गया, क्या आ गया सिक्सटी डिवाइडेड बाय बेटा थ्री बच गया। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ थ्री डिवाइडेड बाय फाइव, ठीक। ये क्या है मेरा डिग्री है, इसको अगर मुझे मिनट में कन्वर्ट करना है सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको करोगे तो क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास, ठीक। तो क्या आ गया आपके पास बारह डिग्री और बारह तीन छत्तीस और छत्तीस मिनट, हम यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको नोट करो जल्दी आप।
अब देखते हैं बेटा अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, ये कह रहा है भाई in a circle of diameter 40 centimetre the length of a chord is 20 centimetre, ठीक है। Find the length of minor arc of the chord. कुछ समझ में आया सर? कुछ भी समझ में नहीं आया, क्या बोला गया बेटा, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये भी। समझो यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल, बोलना चाहता है, ये मान लो कि आपका क्या है बेटा, सर्कल है, ठीक, ये एक सर्कल है, इसकी बात को समझो। अब ये कह रहा है भाई डायामीटर क्या है, 40 सेंटीमीटर है, ठीक है जी। हमने यहाँ पे क्या किया, एक डायामीटर बना लिया अपना 40 सेंटीमीटर का, ठीक। तो रेडियस क्या होगा, 20 सेंटीमीटर होगा। हाँ सर, रेडियस 20 सेंटीमीटर होगा। अब ये कह रहा है कि the length of a chord is 20 centimetre, जो कोड की कोई लेंथ है, ठीक है। यहाँ पे मैं बना लेता हूँ कि भाई ये क्या है, ये 20 सेंटीमीटर है, ठीक। तो यहाँ से कह रहा है, कह रहा है find the length of the minor arc of the chord, ठीक है। तो जो आपकी ये लेंथ आ रही है इस आर्क की, ये, ये जो आपके पास आ रहा है, ये आप हमें बताइए, ये बताइए कि भाई ये कितना है जो आपके पास ये आ रहा है, ठीक। ये क्वेश्चन में वो पूछ रहा है, ठीक। तो यहाँ से बेटा हम एक रिलेशन यहाँ से निकाल सकते हैं कि अगर मैं ये सेंटर से, सेंटर से यहाँ से एक लाइन ऐसे मैं यहाँ से खींच दूँ और यहाँ से मैं एक लाइन इस प्रकार से यहाँ पे खींच दूँ, ठीक है, ठीक है सर। इससे क्या होगा बेटा, इससे हमारा कुछ एक रिलेशन यहाँ पे बन जाएगा। रिलेशन क्या बनेगा वो देखो, कुछ रिलेशन क्या बनेगा। अब मेरे पास क्या हुआ, अगर मेरे पास डायामीटर 40 सेंटीमीटर, तो बेटा रेडियस क्या होगा सर, रेडियस 20 सेंटीमीटर होगा, ठीक है, रेडियस 20 सेंटीमीटर होगा। अगर मैं सेंटर के सर्कल से, ठीक है, सर्कल के किसी भी सरकमफ्रेंस पे टच कर दूं एक लाइन का, तो बेटा वो रेडियस के बराबर होगी। हाँ सर, वो हमेशा रेडियस होगा। तो बेटा ये क्या हुआ, ये भी रेडियस है, तो क्या हुआ, ये 20 सेंटीमीटर हुआ। हाँ सर, तो बेटा ये भी क्या है, सेंटर से क्या हुआ, हमने सरकमफ्रेंस पे लाइन टच करी तो ये भी क्या हुआ, रेडियस हुआ, ये भी 20 सेंटीमीटर हुआ। हाँ सर, और जो ये आपको यहाँ पे कोड दिया गया है, कोड दी गई है, ये क्या बेटा, ये तो गिवन है कि 20 सेंटीमीटर है। हाँ सर, ये तो हमें गिवन है कि ये भी क्या है, ये भी 20 सेंटीमीटर है। और हमसे क्या पूछ रहे हैं, ये हमसे यहाँ पे आर्क पूछ रहे हैं क्या है, ठीक। अब आप समझो, यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि मेरे पास ट्रायंगल बन रहा है, ट्रायंगल ए ओ बी, एक मेरे पास ट्रायंगल बन रहा है। इस ट्रायंगल की तीनों साइड क्या है बेटा, इक्वल हैं। अगर किसी ट्रायंगल की तीनों साइड इक्वल हो तो वो क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। हाँ सर, वो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। और बेटा जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसका एक एंगल कितने डिग्री का होता है, बचपन से पढ़ते आ रहा हूँ सर, 60 डिग्री का होता है। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ, यहाँ पे जो आपका ये एंगल, यहाँ पे जो थीटा बनेगा आपका, तो बेटा क्या होगा सर, वो 60 डिग्री का होगा। क्लियर हुआ? हाँ क्लियर हुआ बेटा। अब आपको ये मैंने यहाँ पे एंगल दे दिया, आपको यहाँ से मैंने रेडियस दे दिया, अब आपको यहाँ पे आर्क निकालना है, तो theta is equal to L by R करके निकाल नहीं सकते क्या? हाँ सर निकाल सकते हैं। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है बेटा, बहुत सिंपल है, बस समझना है। तो बेटा एग्जाम में इसकी प्रेजेंटेशन कैसी करनी है एक बार वो भी देख लेते हैं।
ठीक है, हमें यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे इसका ये पूरा सर्कल, पूरा डायग्राम पूरा बना के आना है इसका। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखना all the sides, all the sides of triangle, कौन सा बेटा, A O B, A O B R C, सारी सेम है, ठीक है जी। देयरफॉर वी कैन से, हम क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि भाई जो ट्रायंगल ए ओ बी है, ठीक है, इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है ना, इक्विलेटरल बोल सकते हैं, हाँ सर बोल सकते हैं, इक्विलेटरल हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब मुझे बताओ जब ये इक्विलेटरल हो गया तो मैं एक बात और भी बोल सकता हूँ कि भाई angle A O B, angle A O B क्या बेटा, यहाँ पे क्या हुआ, 60 डिग्री हुआ, हाँ जी सर 60 डिग्री हुआ, ठीक। ए ओ बी को मैं थीटा बोल दूँ, यहाँ पे थीटा बोल सकते हैं, हाँ सर थीटा हम इसको बोल सकते हैं, यहाँ पे 60 डिग्री हुआ, ठीक है। अब एक चीज़ बताओ, जो हमारा फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या बेटा, theta is equal to L by R. मैंने आपको क्या समझाया कि जो ये फॉर्मूला लगता है, अप्लाई होता है, तो जो ये थीटा है वो हमेशा क्या होना चाहिए, रेडियन में होना चाहिए, डिग्री में नहीं होना चाहिए। ये गलती बेटा बिल्कुल भी नहीं करना। हमारे पास यहाँ पे जो थीटा इस टाइम गिवन है बेटा वो डिग्री में है, तो पहले इसको रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आपको ये फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसको अगर मैं कन्वर्ट करूँ बेटा थीटा को, तो मैं यहाँ पे 60 डिग्री को क्या बोलेंगे, पाई बाय थ्री रेडियन होगा बेटा, ये pi by three radian. Last class में हमने सारे ये कन्वर्ट करके देखे थे, ठीक है। 60 डिग्री को पाई बाय थ्री रेडियन हम बोल सकते हैं, ठीक। अब आप बताओ, यहाँ पे फॉर्मूला लगा लो, फॉर्मूला क्या है, यहाँ पे क्या लिखोगे आप, यहाँ पे उनको बताओगे भैया हमें बहुत ज्ञान है, वी नो दैट, हम ये जानकारी रखते हैं कि जो थीटा होता है वो एल बाय आर होता है, ठीक है जी, एल बाय आर होता है। तो यहाँ पे हमें, अब मैं यहाँ पे लिखूँ तो बेटा एल क्या है, एल तो हमें निकालना है, ठीक है, और रेडियस कितना दिया गया है वो 20 सेंटीमीटर मुझे दे रखा है, ठीक है। तो इसको बेटा सोल्व कर लें एक बार, हाँ सर एक बार इसको क्या करते हैं, सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पे मैं सोल्व करवा देता हूँ। थीटा आपके पास क्या दे रखा है यहाँ पे, पाई बाय थ्री रेडियन, ठीक है, pi by three radian is equal to क्या आ गया बेटा, एल बाय ट्वेंटी, ठीक है। एल यहाँ से निकाल लो तो क्या आ गया, twenty pi by three radian. Clear हो गया? हाँ सर बिल्कुल क्लियर, क्वेश्चन में तो बिल्कुल भी दम ही नहीं था, ठीक है। तो बेटा इसको नोट करो, फिर आगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बेटा कॉपी कर लिया, ठीक है बेटा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें देखो क्या है, कह रहा है if in two circles arcs of the same length subtend angle 60 degree and 75 degree at the centre, find the ratio of their radius. समझ में आया सर? समझ में बिल्कुल भी नहीं आया बेटा, बहुत ही सिंपल है, अभी आपको समझाता हूँ। ये बेसिकली बोल क्या रहा है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं सर्कल बनाता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या बेटा एक सर्कल बनाया, ठीक है सर, यहाँ पे आपने एक सर्कल बनाया, ठीक। तो हमने क्या किया, एक और सर्कल बनाया। सर एक सर्कल और क्यों बनाया, क्योंकि बेटा टू सर्कल्स की यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। तो ये मैंने छोटा बनाया। सर छोटा क्यों बनाया, बेटा अभी समझते हैं कि ये छोटा भी क्यों बनाया, ठीक। इस तरीके से हमारे पास दो सर्कल यहाँ पे आ गए, ठीक, ठीक है सर। अब बात को बेटा बड़े ध्यान से समझो। यहाँ पे क्या हो रहा है, दो आपके एंगल बन रहे हैं 60 डिग्री और 75 डिग्री का, ठीक। इसको थोड़ा देखो किस तरीके से, अब आप समझने की कोशिश करना, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया, इसका एक रेडियस इस तरीके से यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया, ठीक। यहाँ पे एंगल बनाया मैंने एक 60 डिग्री का, ठीक है, ठीक है सर, 60 डिग्री का मैंने यहाँ पे एक एंगल बनाया, ठीक। और ये क्या मेरा बेटा छोटा सर्कल है, हाँ सर ये सर्कल क्या है, उससे छोटा है। यहाँ पे मैंने एंगल बनाया 75 डिग्री का, ठीक है सर, 75 डिग्री का एंगल बनाया। अब ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा भाई इस तरीके से जो ये एंगल बन रहे हैं दो सर्कल में, इनका जो ये आर्क आ रहा है बेटा, ये आर्क आ रहा है जो क्या है, ये जो आर्क है, ठीक, ये आर्क और ये बेटा ये क्या है, ये कह रहा है ये सेम है, ये एल और एल इनको मानूं तो ये सेम है। अब आप मुझसे एक चीज़ पूछोगे कि सर बड़े वाले सर्कल में ही आपको कैसे पता चला कि 60 डिग्री लेना है और छोटे वाले सर्कल में 75 डिग्री लेना है? बेटा एक कॉमन सेंस है बिल्कुल से। मुझे एक चीज़ बताओ, बड़े वाले सर्कल में जब मैं छोटा एंगल बनाऊंगा और छोटे वाले सर्कल में बड़ा एंगल बनाऊंगा तभी तो पॉसिबिलिटीज हैं कि जो यहाँ पे ये आर्क बन रही है सेम आए। अगर मैं यहाँ पे बेटा 75 डिग्री ले लूँ तो क्या होगा, आर्क और, और ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, और यहाँ पे मैं 60 डिग्री ले लूँ छोटे वाले सर्कल में तो आर्क तो और छोटी हो जाएगी, तो दोनों कभी बराबर तो हो नहीं पाएंगे। पॉसिबिलिटी क्या है कि छोटे सर्कल में बड़ा एंगल बने, सॉरी हाँ छोटे सर्कल में बड़ा एंगल बने और बड़े सर्कल में छोटा एंगल बने, तभी पॉसिबिलिटीज हैं कि दोनों आर्क हमारी इक्वल आएंगी। क्लियर हुआ? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर हुआ। अब क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है भाई इनकी रेडियस है, इसको मान लेता हूँ भाई ये आर वन है और ये are to है, ठीक है। ये कह रहा है इन दोनों की आप मुझे रेशो निकाल के बताओ क्या आएगी। बेटा बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब देखो आपको करना कैसे है। सबसे पहले क्या करना है आपको यहाँ पे सॉल्यूशन में देना कि भाई गिवन क्या है, आपको यहाँ पे गिवन क्या है, यहाँ पे आपको गिवन है कि थीटा, इसको मैं मान लेता हूँ बेटा ये जो आपको एंगल दिया गया ना, ये एंगल, ठीक है ना, ये क्या है, ये थीटा वन है जो ये दिया गया है, ये बेटा थीटा टू, ठीक। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि थीटा वन जो है गिवन है आपको 60 डिग्री है और बेटा थीटा टू जो है क्या दे रखा है 75 डिग्री यहाँ पे दिया गया। मुझे बताओ क्वेश्चन में आपको इन दोनों जो रेडियस दे रखा है इनकी रेशो निकालनी है। हाँ सर रेशो हमें इसकी निकालनी है। हमारे पास एक बेटा फॉर्मूला है L theta is equal to L by, हाँ सर इसके थ्रू हम निकाल सकते हैं, हाँ बिल्कुल निकाल सकते हैं। बट कंडीशन क्या है, जो थीटा होता है वो किसमें होता है, रेडियन में होता है, और हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, डिग्री में दिया हुआ। तो बेटा पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप यहाँ पे ये है कि कन्वर्ट डिग्री, ठीक है, इनटू रेडियन। इसको बेटा कन्वर्ट आपको पहले करना पड़ेगा, ठीक। अच्छा सर इसको पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। तो बेटा थीटा वन, ये मैं क्या बोल सकता हूँ, सिक्सटी डिग्री को क्या बोल सकते हैं बेटा, यहाँ पे सिक्सटी डिग्री दे रखा है, इसको मैं पाई बाय थ्री रेडियन बोल सकता हूँ। हाँ सर इसको हम पाई बाय थ्री रेडियन बोल सकते हैं, क्लियर, ठीक है जी। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे थीटा टू की। बेटा इसको हम यहाँ पे सेवेंटी फाइव डिग्री सोल्व करके देख सकते हैं कि क्या आएगा। तो यहाँ पे किस तरीके से सोल्व करेंगे, seventy five multiply pi by one eighty, यही हमारा केस बनता है। तो इसको हम सोल्व कर लें बेटा, क्या आएगा, ठीक है, पाँच एकम पाँच और पाँच यहाँ पे पच्चीस आ गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा आपका पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, और पाँच एक तीस, ठीक है जी। और उसके बाद तीन पंजे पंद्रह, ठीक है, और यहाँ पे आ गया बेटा आपका बारह। तो हमारे पास क्या बचा बेटा, फाइव बाई ट्वेल्व और यहाँ पे पाई रेडियन, क्लियर। हाँ जी सर इतना तो क्लियर हो गया, क्लियर। ये हमने कन्वर्ट कर लिया। अब आगे क्या करना है, आगे बेसिकली आपको क्या करना है, दोनों केसेस में अब फार्मूला लगा दो। तो फार्मूला क्या लगाएंगे हम, इसको मैं इससे कर देता हूँ ब्लैक वाले से, ठीक। फार्मूला यहाँ पे लगाओ बेटा। अब मैं बात कर रहा हूँ थीटा वन की। थीटा वन के केस में क्या होगा, एल बाय आर वन, हाँ जी sir L by R one. Theta क्या दे रखा है बेटा, पाई बाय थ्री, ठीक है जी, और एल और यहाँ पे आर वन, और आर वन आपके पास यहाँ पे क्या आ गया, मैं आर वन बोल सकता हूँ, यहाँ पे क्या आ जाएगा three L divided by pi, हाँ जी सर ये हमारे पास यहाँ पे आर वन आ गया। क्लियर हुआ, ठीक है सर क्लियर हुआ। अब यहाँ पे थीटा टू की बात कर लेते हैं बेटा, क्या हो गया, एल बाय आर टू, ठीक है जी, क्या आ रहा है फाइव पाई बाय ट्वेल्व, हाँ जी, और यहाँ पे एल बाय आर टू, तो बेटा are to क्या निकल जाएगा यहाँ पे, are to क्या आ गया, यहाँ पे आ गया twelve L by five pi. Clear हुआ, हाँ जी सर एकदम क्लियर हुआ, ठीक है बेटा। इसको तो आपने नोट कर लिया होगा, हाँ जी सर इसको हमने नोट कर लिया, ठीक है बेटा। इसको मैं यहाँ पे रफ कर रहा हूँ, इसको यहाँ पे फटाफट इसको रफ कर देते हैं, ठीक। अब हम यहाँ पे क्या करना है, हमें इन दोनों की रेशो निकालनी है। तो रेशो बेटा कैसे निकालेंगे, L R one by R two, क्या आ गया, आर वन कितना आ रहा है थ्री एल बाय पाई, ठीक है ना, are to कितना आ गया twelve L by five pi. Clear, हाँ जी सर एकदम क्लियर हो गया बेटा। पाई से पाई चला गया, एल से एल चला गया, ठीक है ना। तो आपके पास यहाँ पे क्या बचा, पंद्रह, पाँच ऊपर चला जाएगा ये, पंद्रह बाय बारह, ठीक है ना। तो क्या बचा आपके पास, तीन पंजे पंद्रह और तीन चौके बारह। तो रेशियो बेटा आपके पास क्या बची, ये आपके पास रिजल्ट आया, ठीक। सिंपल सा क्वेश्चन था बेटा, इसे कॉपी करो, फिर लास्ट क्वेश्चन अपना देखते हैं कि भाई लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है। कह रहा find the angle in radian, ठीक है, through which a pendulum swings if its length is 75 centimetre and the tip describes an arc of length, ठीक। और अलग अलग केसेस हमें यहाँ पे दिए गए हैं। क्या कह रहा है बेसिकली, कह रहा है कि भाई मान लो एक पेंडुलम है, ठीक, एक पेंडुलम है मान लो इस तरीके से कोई एक ये पेंडुलम है, ठीक, ये इस तरीके से स्विंग करता है, ठीक, इस तरीके से जब ये स्विंग करता है तो इसका अलग अलग इसकी आर्क लेंथ इसकी दी हुई है, ठीक है। जैसे कभी 10 सेंटीमीटर दे रखी है, पहला केस ले लेते हैं, 10 सेंटीमीटर होती है इसकी जो आर्क है, 15 हो गई, 21 हो गई, ठीक। तो ये हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, आर्क की लेंथ दी गई है, ठीक है। और जो ये पेंडुलम है, ठीक है, इसकी मुझे लेंथ कितनी दी गई है, 75 सेंटीमीटर, यहाँ पे 75 सेंटीमीटर दी गई है। तो क्या कह रहा है, कह रहा है find the angle in radian. आपको क्या करना है, यहाँ पे एंगल निकालना है। तो आपको फार्मूला तो पता ही है भैया, यहाँ पे आपको आर्क भी दिया गया है और यहाँ पे आप बोल सक-, बोल सकते हो भैया ये रेडियस हो गया, थीटा निकालने की बात हो रही है, एल बाई आर लगाओ, बात खत्म। इससे सिंपल क्वेश्चन तो बेटा कुछ नहीं हो सकता, ठीक। तो इसको करें, पहला क्वेश्चन करते हैं, इसमें क्या कह रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखना है आपको, लिखना है भाई वी नो दैट क्या हुआ, theta is equal to L by R, ठीक है। तो आपको गिवन क्या है, गिवन है इस केस में बेटा एल क्या दे रखा है आपको, एल दे रखा है 10 सेंटीमीटर और बेटा आर क्या दिया हुआ है, आर दे रखा है आपको 75 सेंटीमीटर, ठीक। और आपको निकालना क्या है यहाँ पे, एल बाई आर कितना आ गया, 10 बाई 75, ठीक है। तो बेटा इसको निकाल लो, 10 कितना आ जाएगा आपका, 75 दे रखा ना, हाँ भाई, पाँच दूनी दस, और यहाँ पे क्या आ गया आपका पाँच छः कम पाँच और पच्चीस, ठीक है। तो बेटा क्या आ गया, टू बाई फिफ्टीन आपके पास आ गया, हाँ सर टू बाई फिफ्टीन यहाँ पे हमारे पास आ गया। तो बेटा जो रिजल्ट आपके पास अब ये आया, ठीक है, तो क्या हो गया, टू बाई ये रेडियन में आपके पास रिजल्ट यहाँ पे आ गया। बस इस क्वेश्चन में ये इतना ही पूछ रहा है। अब ये अलग अलग केसेस दे दिए, 15 पे बताओ भैया, 21 पे बताओ। तो बेटा ये आपका ये और ये दोनों क्या है बेटा, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। तो बेटा यहाँ हमारी क्लास अपनी ओवर होती है। अब नेक्स्ट क्लास में हम पहले अपने कंसेप्ट कवर करेंगे, उसके बाद अपनी एक्सरसाइज कवर करेंगे, ठीक।